Hello friends, welcome to Annu miss. तो चलिए शुरू करते हैं आज का सेशन। और आज हम लोग जो है arthalankaar में कुछ और भी alankaar बचा हुआ है जिसे कि आज इस video में हम लोग कवर करेंगे, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले अगर हम बात करें pratip alankaar की, तो ये क्या होता है कि ये upama alankaar का उल्टा होता है। upama alankaar हमने पढ़ा था कि इसमें उपमेय की तुलना उपमान से की जाती है, उसे upama alankaar कहा जाता है। तो उसका बिल्कुल उल्टा जो है ये pratip alankaar होता है। एग्जाम में भी ऐसे पूछ सकता है और पूछता भी है कि जो है प्रतीप अल-, जो है upama alankaar का उल्टा जो है कौन सा alankaar होता है, तो ये pratip alankaar होता है, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जब हम लोगों ने upama alankaar पढ़ा था तो उसमें आपने एक चीज़ देखा होगा कि जो उपमान होता है, उपमान सर्वश्रेष्ठ होता था किससे, उपमेय से, यानी कि जिसकी तुलना की जा रही थी, जिससे की जा रही थी, वो जो है सर्वश्रेष्ठ होता था, ठीक। यहाँ पर उसका उल्टा ये है कि इसमें उपमेय को जो है सर्वश्रेष्ठ माना जाएगा और उपमान को जो है सर्वश्रेष्ठ से क-, जो है सॉरी उपमेय से जो है कम माना जाएगा। इसे जो है एक दीनहीन तुच्छ के रूप में माना जाएगा, किसको, उपमान को, ठीक है। देखिए अगर हम इसे उदाहरण से समझें तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि मुख सा चंद्र है। अभी तक हम लोगों ने क्या पढ़ा कि मुख चंद्र सा है, यानी कि जब हम लोगों ने देखा था तो मुख जो है वो कैसा था, चंद्रमा के जैसे। यहाँ पर इसका उल्टा है, मुख सा चंद्र है, यानी कि जो चंद्र है, चंद्रमा कैसा है तो मुख के जैसे है। तो यहाँ पर अब आप देख रहे हैं कि चंद्रमा को जो है मुख से जो है, जो है कम माना गया है, मुख से जो है इसे नीचे माना गया है, ठीक है। तो यहाँ पर pratip alankaar होगा। एक और उदाहरण देखते हैं जो कि बहुत ही एग्जाम में पूछा जाता है, सियमुख समता क्यों करे चंद वापुरो रंग। यहाँ पर यह है कि सीता के मुख की समता यानी कि समानता उससे क्यों करें, किससे, चंद्र वापुरो रंग। यहाँ पर वापुरो मतलब कि दीनहीन जो है, दीनहीन से इसका अर्थ है दीनहीन, गरीब इसे जो कहा जाता है। तो चंद्र बापुरो, चंद्र को यहाँ पर जो है दीनहीन के रूप में माना गया है, यानी कि चंद्रमा जो कि दीनहीन रंग गरीब के जैसे है, इससे जो है हम सीता के मुख की जो है तुलना, उसके बराबर समता हम कैसे करें। तो यहाँ पर भी आप देख रहे हैं कि चंद्रमा को जो है दीनहीन माना गया है, गरीब माना गया है, और यहाँ पर सीता के मुख को जो है ये सर्वश्रेष्ठ माना गया है, ठीक है। तो यहाँ पर भी जो कौन, कौन सा alankaar हो जाएगा, pratip alankaar हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट alankaar की अगर हम बात करें तो ananway alankaar। इसमें क्या होता है कि उपमेय की तुलना में कोई उपमान ही नहीं होता है, यानी कि जो उपमेय होता है उसके जैसा कोई दूसरा होता ही नहीं है कि उसकी तुलना की जाए। जो उपमेय है बस वही रहता है, ठीक है। कैसे, देखिए उदाहरण देखते हैं, bharat sam bharat, यानी कि भारत के जैसा भारत है, भारत के जैसा कोई और नहीं है, ठीक है। भारत जैसा है अपने आप में बिल्कुल यूनिक है। तो bharat sam bharat यानी कि उपमेय में इसमें जो है उपमान कोई है ही नहीं, तुलना उपमेय की उपमेय से ही हो रही है, ठीक है, तो यहाँ पर ये अलंकार हो जाएगा। वैसे ही सीता सम सीता, यानी कि सीता के समान सीता ही है, सीता की तुलना किसी और से नहीं की जा सकती है, यानी कि यहाँ पर उपमान नहीं है। तो जब उपमान ही नहीं है तो यहाँ पर ananway alankaar हो जाएगा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट अलंकार की अगर हम बात करें apanhuti alnkar, इसमें क्या होता है कि उपमेय में उपमान का भेद रहित निषेधात्मक आरोप होता है। रूपक अलंकार में हमने देखा था कि भेद रहित आरोप हो रहा था, लेकिन एक चीज यहाँ पर ऐड हो गया है निषेधात्मक, यहाँ पर नकारात्मक भाव होगा। कैसे, उदाहरण से देखिए, यह chandra nhi mukh है, ठीक, यहाँ पर यह बताया गया है, जैसे मान लीजिए कि अगर कोई लड़की आप देख रहे हैं, उसका मुख इतना सुंदर है, इतना सुंदर है कि आप उसे जो है चंद्रमा ही समझ बैठे हैं, ठीक है, तब तक कोई और आ रहा है और आपको ये कह रहा है कि ये जो है चंद्रमा नहीं, ये मुख है भाई साहब, ठीक है। तो वही चीज़ यहाँ पर है कि यह chandra nhi mukh है। यहाँ पर आप देख रहे हैं कि बात वही है लेकिन थोड़ा सा घुमा करके कह दिया गया है, यहाँ पर निषेधात्मक हो गया है कि यह chandra nhi mukh है, ठीक, तो निषेधात्मक भाव जहाँ पर आ जाए वो जो है apanhuti alnkar में आ जाता है। क्लियर। चलिए अगला अलंकार की बात करें atishyokti alankaar. Atishyokti alankaar में क्या होता है कि इसमें कोई भी बात जो है बहुत ही बढ़ा चढ़ाकर उसका वर्णन किया जाता है। जैसे आपने फेंकू आदमी को तो सुना ही होगा, जो कुछ लोग ऐसे होते हैं जो कोई भी बात ऐसे कहेंगे, इतना फेंकेंगे कि जैसे लगता है कि मतलब वो चीज़ संभव ही ना हो, लेकिन फिर भी जो है वो जो है उस बात को कह जाते हैं। तो वही चीज़ अतिशयोक्ति में अलंकार में होता है कि किसी भी बात को बहुत ही बढ़ा चढ़ा करके कहना जिसकी जो है उसके आगे कोई उसकी सीमा ही ना हो, ठीक। उदाहरण देखिए, संदेशन ही मधुबन कूप भरे, इसका मतलब ये है कि संदेश से जो है मधुबन के कूप भर गए, यानी कि ये श्री कृष्ण के लिए कहा गया है। जब जो है गोपियों के लिए जब पत्र आता था तो वही चीज़ यहाँ पर कहा गया है कि संदेशन ही मधुबन कूप भरे, संदेश से मधुबन के जो कूप था, कुआं था, वो भर गया। तो ऐसा क्या हो सकता है कि कोई इतना पत्र लिख सकता है कि कुआं ही भर जाए? ऐसा तो हो ही नहीं सकता है। लेकिन बात को इतना चढ़ा बढ़ा करके कह दिया गया है तो ये अतिशयोक्ति अलंकार में आ जाएगा, ठीक है। वैसे देखिए, पानी परात को हाथ छिए छुए नहीं, नैनन के जल से पग धोए। यहाँ पर श्री कृष्ण जी के लिए ये कहा गया है कि जो परात है, पानी से भरा हुआ परात, उसको हाथ भी नहीं लगाए और इतना रोए इतना रोए कि वो जो है अपने आंसुओं से जो है सुदामा के पैर धुल दिए। तो आप बताइए कि क्या कोई इतना रो सकता है कि आंसुओं से जो है किसी के पैर धुल जाए? तो ऐसा नहीं हो सकता, ये संभव ही नहीं है। लेकिन उस बात को बहुत ही बढ़ा चढ़ा करके कहा गया है, तो इस उदाहरण में भी जो है अतिशयोक्ति अलंकार होगा। क्लियर, समझ में आया? चलिए नेक्स्ट अलंकार की अगर हम बात करें, देखिए नेक्स्ट अलंकार है manawiykaran alankar. इसमें क्या होता है कि मानव के गुण का अनुकरण होता है।
मानवीय चेष्टाओं का आरोप प्रकृति प्रदत्त वस्तु पर की जाती है, यानी कि प्राकृतिक वस्तुएं, वस्तुओं पर जो है मानवीय जो गुण होता है, मानवीय चेष्टाएं होती है, वो प्रकृति, प्राकृतिक वस्तुओं पर जो है लागू होती है। कैसे, देखिए उदाहरण से समझिए। फूल ख-, फूल हंसे कलियां मुस्काई, यहाँ पर क्या कहा गया है कि फूलों का हंसना और कलियों का मुस्कुराना। तो क्या आप ये बताइए कि फूल हंसते हैं? आपने कभी फूलों को हंसते हुए देखा है? हंसता तो इंसान है, मुस्काना जो है किसके लिए होता है? तो इंसान ही मुस्कुराता है, ठीक है, कलियां तो मुस्कुरा, मुस्कुराती नहीं है। तो यहाँ पर जो हंसना और मुस्कुराना ये जो है ये मानवीय चेष्टाएं हैं, मानव का ये गुण है, लेकिन इसे किस पर लागू किया गया है? ये प्राकृतिक वस्तुओं पर, फूल और कलियां, इस पर जो है ये चीजें कही गई है। तो जहाँ पर मानवीय जो चेष्टाएं हैं ये प्राकृतिक पर, प्राकृतिक प्रदत्त जो वस्तुएं होती है उस पर अगर आरोप किया जाए, यानी कि उस पर लगाया जाए, तो ये जो है कौन सा alankaar होता है? manawiykaran alankaar होता है। सिंपल सी भाषा में आप ऐसे समझ सकते हैं manawiykaran alankaar, यहाँ से ही आप समझ सकते हैं कि मानवीकरण यानी कि मानव का जो गुण होता है वो प्राकृतिक वस्तुओं पर अगर लागू हो तो वहां पर manawiykaran alankaar होता है। क्लियर। चलिए अगले alankaar की अगर हम बात करें vibhawana alankaar, इसमें क्या होता है? कारण के बिना ही कार्य हो जाता है, यानी कि कोई कारण होता ही नहीं है और कार्य हो जाता है। जैसे हमारे पास हाथ है ही नहीं और हम जो है कोई कार्य कर दिए, पैर के बिना ही जो है हम जो है यहाँ से वहाँ चले गए, तो ये जो है कारण है ही नहीं लेकिन फिर भी कार्य हो जा रहा है, तो ऐसे में vibhawana alankaar होता है। उदाहरण देखिए, बिनु पग चले सुने बिनु काना, कर बिनु कर्म करे विधि नाना। यहाँ पर क्या है कि बिना पैर के चले और जो है सुने बिनु काना, यानी कि बिना, बिना कान के ही जो है सुन लेना। कर बिनु कर्म यानी कि बिना हाथ के कर्म मतलब हार, बिना हाथ के कर्म कर लेना। करे विधि नाना, नाना मतलब कि विभिन्न प्रकार के, यानी कि विभिन्न प्रकार के कार्य भी जो है बिना हाथ के ही हो जाना। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि कारण है ही नहीं और फिर भी कार्य हो जा रहा है, तो यहाँ पर vibhawana alankaar होगा। क्लियर। चलिए अगले alankaar की अगर हम बात करें विरोधाभास alankaar. यहाँ पर क्या होता है कि विरोधाभास, यहाँ से शब्द से ही क्लियर हो रहा है कि जहाँ पर विरोध हो, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जब दो विपरीत बातें कही जाए तो वहां पर जो है विरोध उत्पन्न होगा और ऐसे में विरोधाभास alankaar हो जाएगा। देखिए उदाहरण इसका, प्रियतम को समक्ष पा कामिनी न जा सकी न ठहर सकी। देखिए कितना अच्छा उदाहरण है, प्रियतम को समक्ष पा कामिनी न जा सकी न ठहर सकी, यानी कि प्रियतम को अपने सामने देख करके, यानी कि अपने समक्ष देख करके कामिनी न ठहर सकी और नहीं जा सकी, यानी कि न जा सकती थी और न वो रुक सकती थी। तो दोनों ही बात यहाँ पर आप देख रहे हैं कि दोनों अपोजिट है, जाना और जाना का उल्टा ठहरना, तो यहाँ पर विरोध उत्पन्न हो रहा है, तो यहाँ पर जो है कौन सा alankaar होगा, विरोधाभास alankaar होगा। क्लियर। देखिए नेक्स्ट alankaar है sandeh alankaar.
इसमें क्या होता है कि एक वस्तु में दूसरे का भ्रम हो जाता है और भ्रम जो है वो अनवरत बना रहता है, यानी कि वो कंटिन्यू रहता है, यानी कि उपमेय में उपमान का भ्रम हो जाता है। आप ऐसे भी समझ सकते हैं। जैसे मान लीजिए कि आप मार्केट में गए और मार्केट में आपको जो है कोई इंसान ऐसा दिखा जो कि मान लीजिए आपका कोई रिलेटिव हो और पीछे से आपने देखा और आपको लगे कि ये तो जैसे लग रहा है कि मेरे मौसा जी हैं मान लीजिए, और जो है क्लियर नहीं है कि वही है और वो जो है मार्केट में कहीं और चले गए, तो आपका ये जो भ्रम है ये अनवरत बना रहेगा, ये कंटिन्यू रहेगा कि लग रहा है कि मार्केट में वो मौसा ही मौसा जी ही थे, ठीक है। तो वहाँ पर जो संदेह उत्पन्न हुआ वो sandeh alankaar में आएगा, ठीक है। यहाँ पर इसके पहचान का एक ट्रिक भी आप देख सकते हैं कि क्या, की धो, की वा अथवा इस प्रकार का शब्द अगर आता है या शब्द अगर आता है तो ये इसकी जो पहचान है sandeh alankaar की, ठीक है। उदाहरण देखते हैं, तारे आसमान के हैं आए मेहमान बन, या कि कमला ही आज आके मुस्काई है। यहाँ पर आप देखिए, पहले ही आप समझ सकते हैं या आया हुआ है कि आया हुआ है, तो ये पहचान किसका है, sandeh alankaar का, तो ये sandeh alankaar आप लगा सकते हैं। इसमें कहा यह गया है कि तारे आसमान के हैं आए मेहमान बनकर, या कि कमला ही आज आके मुस्काई है। यहाँ पर संदेह उत्पन्न हो रहा है, कमला के दांत इतने सफेद हैं, इतने सफेद हैं कि संदेह उत्पन्न हो गया है कि जैसे तारे आ गए हैं मेहमान बनकर या फिर कमला ही आई थी और मुस्का के चली गई है। यहाँ पर संदेह उत्पन्न हो गया है, ठीक है। तो इसमें जो है हमारा sandeh alankaar हो जाएगा। एक बहुत ही फेमस उदाहरण आपने सुना होगा, सारी बीच नारी है कि नारी बीच सारी है, कि सारी ही की नारी है कि नारी ही की सारी है। यहाँ पर भी जो है संदेह उत्पन्न हो गया है कि जो है नारी सारी की है कि सारी नारी की है कि क्या है, ठीक है। तो इसमें भी संदेह उत्पन्न होगा, तो यहाँ पर जो है इस उदाहरण में भी जो है कौन सा alankaar होगा, sandeh alankaar होगा। एक और alankaar बचता है भ्रांतिमान alankaar, उसे भी देख लेते हैं। देखिए नेक्स्ट alankaar है भ्रांतिमान alankaar. इसमें भी जो है संदेह ही उत्पन्न होता है, भ्रम उत्पन्न होता है, ठीक है, लेकिन ये भ्रम जो है वो क्षणिक होता है। अभी हम लोगों ने sandeh alankaar में क्या देखा था, sandeh alankaar में संदेह उत्पन्न होता है लेकिन वो अनवरत बना रहता है, कंटिन्यू बना रहता है, वो खत्म नहीं होता है। लेकिन उसी से संबंधित भ्रांतिमान alankaar है, बच्चे इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं, तो ध्यान दीजिएगा कि भ्रांतिमान alankaar में भ्रम होता है लेकिन ये भ्रम क्षणिक होता है, कुछ टाइम के लिए होता है, उसके बाद भ्रम जो है वो समाप्त हो जाता है। जैसे मान लीजिए कि आप अंधेरे में अपने छत पर जा रहे हो रात में और सीढ़ियों पर एक रस्सी गिरी हुई पड़ी है और आपका पैर जो है उस रस्सी पर पड़ जा रहा है, तो आप जो है अचानक वहां से भाग जाएंगे। आपको लगेगा, आप ये सोचेंगे कि कहीं सांप तो नहीं था, आपके अंदर ये भ्रम उत्पन्न हो गया, ठीक है। कुछ देर बाद आप जो है लाइट लेकर के आएंगे, देखेंगे कि वहां पर जो है सांप नहीं, ये तो रस्सी है, ठीक। तो वहां पर आपका भ्रम खत्म हो गया, यानी कि आपका जो भ्रम उत्पन्न हुआ था कि रस्सी नहीं सांप है, लेकिन कुछ टाइम के लिए था। जब आपने उसे देखा, उजाले में देखा, तो आपको लगा कि नहीं ये रस्सी नहीं सॉरी ये सांप नहीं रस्सी है, तो आपका भ्रम जो है वहीं पर खत्म हो गया, ये जो है ज्यादा टाइम तक नहीं रहा, तो यहाँ पर भ्रांतिमान alankaar हो जाएगा। क्लियर। चलिए उदाहरण देखते हैं। पाए महावर देन को नाइन बैठी आए, फिर फिर जाए फिर फिर जानी महावरी एड़ी मीड़त जाए। ठीक है, इसमें ये कहा गया है कि जो रानी थी, जब दासी जो है रानी के पैर में महावर लगाने चली थी तो रानी का पैर इतना लाल था, इतना लाल था कि जो महावर लगाने वाली जो नाइन थी वो कंफ्यूज हो गई थी, उसके अंदर भ्रम उत्पन्न हो गया था कि ये एड़ी है कि इस पर जो है पहले से ही रंग लगा हुआ है। तो वो समझ रही थी कि रंग लगा हुआ है और उसको बार बार जो है एड़ी को मीड़त जा रही थी, यानी कि उसको रगड़े जा रही थी कि रंग है, ये रंग छूट क्यों नहीं रहा। ठीक है, तो ये उसका भ्रम हो गया था कि ये एड़ी नहीं, पहले से ही रंग लगा हुआ है। ठीक, तो ये भ्रम उसका था। तो यहाँ पर जो है कौन सा alankaar हो जाएगा, भ्रांतिमान alankaar. कुछ टाइम बाद जो है ये भ्रम खत्म हो गया कि नहीं, ये रंग नहीं लगा हुआ है, ये रानी का एड़ी ही है। ठीक है, एक और उदाहरण देखिए, ओस बिंदु चुग रही हंसनी मोती उनको जान। यहाँ पर यह है कि जो ओस की बूंदें हैं, ओस की बूंदों को जो है जो हंसनी है वो क्या समझ बैठी है, मोती समझ बैठी है, और मोती चु समझ करके वो उसको चुगे जा रही है कि हम तो मोती चुग रहे हैं, मोती चुग रहे हैं। ये आपको पता है, हमें पता है कि ये ओस की बूंदें हैं, लेकिन हंसनी को नहीं पता है कि ये ओस की बूंदें हैं। जब उसे देख रही है तो उसे लग रहा है कि ये मोती है और उसे चुग जा रही है। ठीक, बाद में उसे लग रहा है कि ये ओस की बूंदें हैं, लेकिन जब वो उसे देख रही है तो वो उसे मोती ही नजर आ रहा है। तो ये कुछ टाइम के लिए भ्रम उत्पन्न हो रहा है और कुछ टाइम बाद ये भ्रम जो है वो समाप्त हो जा रहा है। तो यहाँ पर भी भ्रांतिमान alankaar होगा। क्लियर। तो समझ गए होंगे कि भ्रांतिमान alankaar और sandeh alankaar दोनों में क्या डिफरेंस है। ज़्यादातर बच्चे जो है इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं भ्रांतिमान और sandeh alankaar में, क्योंकि ये दोनों ही जो है बिल्कुल एक ही जैसा है, इसलिए। तो आज की इस video में बस इतना ही, और इसी के साथ artha alankaar पूरा कंप्लीट होता है। जितने भी महत्वपूर्ण alankaar थे हम लोगों ने सारा alankaar देख लिया। अगर आपको कहीं पर भी कोई डाउट है तो आप video को फिर से देखेंगे तो आपके सारे डाउट जो है वो क्लियर हो जाएंगे। तो आप सभी लोगों का video देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और video को अभी तक आपने लाइक नहीं किया है, शेयर नहीं किया है, तो प्लीज़ फ्रेंड्स video को जल्दी से लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा video को शेयर कर दीजिए। और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और साइड में एक बेल का आइकन दिख रहा है उस पर भी प्रेस कर दीजिएगा, ताकि जब भी हम video अपलोड करें तो आप तक जो है उसकी नोटिफिकेशन पहुंच जाए। और डेली शाम को आठ बजे जो है video जाती है, तो आप जो है ज़रूर देखें। तो चलिए मिलेंगे नए video में नए सेशन के साथ।